इस बीच एक और बड़ी खबर, एस आई भर्ती परीक्षा दो हज़ार इक्कीस paper leak मामले से जुड़ी ये बड़ी अपडेट आपको देंगे। आर पी एस सी के पूर्व सदस्य कटारा और रायका को आमने सामने बिठाकर हुई है पूछताछ। ये बड़ी खबर है। एस ओ जी की पूछताछ में कटारा ने पेपर देने की बात कबूल ली है। ये बड़ी खबर है इस वक्त की, क्योंकि ये बात चल रही थी कि इनकी सांठगांठ थी आपस में। परीक्षा के पांच दिन पहले रायका को पेपर देने की बात एक्सेप्ट की है कटारा ने। एस ओ जी ने आर पी एस सी के दोनों पूर्व सदस्यों से तीन घंटे तक पूछताछ की। वहीं अब आर पी एस सी से रिकॉर्ड लेगी एस ओ जी, डेटा निकालेगी। एस आई भर्ती परीक्षा का रिकॉर्ड लेकर जांच को अब यहां से आगे बढ़ाया जाएगा। ये बड़ी अपडेट है, ये बड़ी जानकारी है इस वक्त की, क्योंकि ये बात कही गई थी पहले से कि इनको आमने सामने बिठाकर पूछताछ की जाएगी। विनय हमारे सहयोगी एक बार फिर से इस खबर पर भी हो गए कनेक्ट, बेहतर जानकारी के साथ रुख करेंगे विनय का। विनय, एस आई भर्ती दो हज़ार इक्कीस paper leak का जो पूरा प्रकरण था, दो बड़ी मछलियां हाथ लगी, आमने सामने बिठाई गई रिमांड पर लेकर पूछताछ, क्या सामने आया?
जी बिल्कुल, देखिए एस आई भर्ती परीक्षा दो हज़ार इक्कीस paper leak प्रकरण में जिस तरह से अभी दो दिन पहले पहले आर पी एस सी के जो पूर्व सदस्य हैं रामू राम रायका, उनको गिरफ्तार किया गया और उसके अगले ही दिन जो बाबूलाल कटारा उनको भी गिरफ्तार किया गया और अब उन दोनों को आमने सामने बैठा के पूछताछ की गई।
हम्म
तो इसमें कई बड़े और चौंकाने वाले जो खुलासे हैं वो हो रहे हैं। ये बात सामने आ गई है कि जो दोनों ही जो आरोपी हैं उन्होंने पेपर पांच दिन पहले ही लीक कर दिया था एस आई भर्ती परीक्षा का। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो कटारा है उसने ही परीक्षा से पांच दिन पहले रायका को पेपर देने की बात कबूल की है। और अब बताया जा रहा है कि तीन घंटे तक दोनों से आमने सामने बैठाकर पूछताछ की गई और आर पी एस सी से अब रिकॉर्ड भी जो है वो एस ओ जी ने मांगा है। अब उस रिकॉर्ड के आधार पर जांच को आगे बढ़ाया जाएगा, क्योंकि जो रायका के बेटा और बेटी हैं उनको भी गिरफ्तार किया गया था और जो बेटी शोभा है उसकी पांचवी रैंक आई थी और बेटे देवेश की चार।
हम्म नहीं विनय, सवाल विनय सवाल ये है विनय सवाल ये है कि कटारा ने रायका को पेपर दिया, तो क्या वो पेपर सिर्फ अपने बेटे और बेटी को पास कराने के लिए इसने लिए थे? ये मामला बहुत लंबा था, कई लोग थे इसमें।
जी बिल्कुल, देखिए जो पेपर आर पी एस सी से पांच दिन पहले लीक हुआ था वो पेपर केवल रायका के बेटा बेटी नहीं बल्कि जो पेपर leak करने वाले गिरोह है उसके सरगना और उनके जो हैंडलर थे उन तक भी पहुंचा था।
हम्म जी
अब वो पेपर कटारा द्वारा डायरेक्ट पहुंचाया गया था या फिर रायका के जरिए पहुंचाया गया था, इस बिंदु को लेकर अब जांच की जा रही है। लेकिन ये बात अब एकदम पूरी तरह से सामने आ चुकी है कि जो एस आई भर्ती परीक्षा दो हज़ार इक्कीस का जो पेपर है वो आर पी एस सी से ही लीक हुआ था और परीक्षा से पांच दिन पहले लीक हुआ था।
जहां पहले ये मान के चला जा रहा था कि जो पेपर है वो जयपुर के एक सेंटर से लीक हुआ है, लेकिन अब ये बात सामने आई कि आर पी एस सी से पांच दिन पहले ही वो जो पेपर है लीक हो चुका था। तो ऐसे में अब जो रिकॉर्ड आर पी एस सी से मांगा गया है एस ओ जी के द्वारा, वो रिकॉर्ड मिलने के बाद अब इस प्रकरण में नए सिरे से जो कार्रवाई है वो एस ओ जी की ओर से देखने को मिलेगी।
विनय, सिर्फ कटारा और रायका तक की बात सीमित है या कई पूर्व सदस्य और हैं जिसकी मिली भगत इसमें हो सकती है?
जी बिल्कुल, देखिए आर पी एस सी के कई पूर्व सदस्य और कर्मचारी वर्तमान में भी वहाँ पे कुछ कर्मचारी जो कि कार्यरत हैं, उन सभी लोगों की भूमिका फिलहाल संदिग्ध है और कई लोगों को एस ओ जी ने अपनी जांच के दायरे में भी लिया है और ये माना भी जा रहा है कि जैसे जैसे लोगों के नाम उजागर होंगे उस आधार पर आगे कार्रवाई भी देखने को मिलेगी और कुछ गिरफ्तारियां और होगी।
हम्म
इसके साथ ही कई ट्रेनी एस आई भी हैं जिनको एस ओ जी ने अपने रडार पे ले रखा है और आने वाले दिनों में कुछ अन्य ट्रेनी एस आई की गिरफ्तारी भी देखने को मिलेगी। जी आशीष।
बहुत शुक्रिया विनय आपका इन तमाम जानकारियों को साझा करने के लिए। तो पूछताछ में कटारा ने यह बात कबूल कर ली है कि उसने पांच दिन पहले, परीक्षा के पांच दिन पहले जो पेपर आने वाला था एग्जाम देने के लिए, एस आई भर्ती के लिए, थानेदार बनने के लिए, वो पेपर पांच दिन पहले उसने रायका को दे दिया था। उसके बाद में उससे ना उसने सिर्फ अपने बेटा बेटी को पास कराया बल्कि उसको सर्कुलेट भी किया गया, ऐसी जानकारियां मिली हैं। अब तक इकतालीस ऐसे एस आई हैं, ट्रेनी एस आई हैं जिनकी ट्रेनिंग चल रही थी, उनको गिरफ्तार किया जा चुका है। एस ओ जी के रडार पर अभी कई और ट्रेनी एस आई हैं जिनको उठाया जाएगा। कई और पूर्व सदस्य आर पी एस सी के गिरफ्तार हो सकते हैं, इसको लेकर भी चर्चा तेज है।